Hi guys, you are watching serial Siyapaa. Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। फेसबुक पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं ऐसे ही एक्सक्लूसिव अपडेट्स के लिए। टीवी सीरियल jhanak के आज रात के एपिसोड में आर्ग्यूमेंट शुरू होगा jhanak Arshi के बीच। jhanak कहेगी कि मुझे यहाँ बिल्कुल भी नहीं लड़ना है क्योंकि यहाँ पर सर जी एडमिट है। jhanak यहाँ पर डर रही है कि कहीं Arshi तमाशा न खड़ा करे रूम में। सृष्टि और Arshi jhanak का कोई सजेशन नहीं सुनते हैं और वो फोर्सफुली केबिन में चले जाते हैं अनिरुद्ध के। jhanak यहाँ पर बहुत ज़्यादा थक चुकी है अपनी इंसल्ट बर्दाश्त करते करते। आदित्य छोटन सजेस्ट करते हैं कि तुम पूरी करो शूटिंग जिसके लिए तुम कोलकाता आई हो, क्योंकि हम नहीं चाहते तुम्हारा काम भी अफेक्ट हो और अनिरुद्ध भी अभी ठीक है। तभी Arshi और सृष्टि फोर्सफुली एंटर करते हैं केबिन में जहाँ पर अनिरुद्ध को एडमिट किया जाता है। नर्स उन्हें रोकती है, लेकिन फिर भी वो उन्हें घर से बाहर जाने के लिए कह देते हैं। सारे सजेशन वो नर्स के फॉलो करने के लिए कहते हैं और Arshi जैसे केबिन में जाती है अकेले, उसे पता चलता है कि Arshi अनिरुद्ध के पास जैसे ही आई है उसकी पल्स रेट बढ़ जाती है जो कि एबनॉर्मल है। ये क्रिटिकल कंडीशन देखकर अनिरुद्ध की Arshi यहाँ पर अपने हस्बैंड यानी कि अनिरुद्ध पर चीखने चिल्लाने लगती है कि आखिर jhanak यहाँ क्या कर रही है। कंडीशन इतनी ज़्यादा बर्बाद हो जाती है Arshi के चीखने से कि डॉक्टर फोर्सफुली उसे केबिन से बाहर निकालते हैं। Arshi कहती है बस अब ये इंसल्ट मैं बर्दाश्त नहीं कर सकती, जो घर का है उसे आप जाने नहीं दे रहे, जो बाहर का है उसे आप अनिरुद्ध के पास रख रहे हैं। उसकी क्रिटिकल कंडीशन देखकर पेशेंट की डॉक्टर jhanak से कहते हैं आप केबिन में आइए, अनिरुद्ध काम डाउन हो जाएँगे। थोड़े टाइम के बाद जैसे ही वो अनिरुद्ध के करीब आती है वो इमोशनल हो जाती है। वो रिक्वेस्ट करती है कि सर आप प्लीज़ नॉर्मल रहिए क्योंकि ये जो कंडीशन है ना वो मुझे देखी नहीं जा रही। अनिरुद्ध से जैसे जैसे Arshi के जाने के बाद jhanak बात करती है अनिरुद्ध ठीक होने लगता है। वो प्रॉमिस करती है कि ठीक है मैं हमेशा आपके पास रहूँगी। इधर दिखाया जाएगा कि अनिरुद्ध को थोड़ा होश आएगा। वो jhanak से प्रॉमिस लेगा कि जब मेरी सर्जरी हो उसके बाद सबसे पहले मैं आंखें खोलूँ तो तुम मेरे सामने हो। थोड़े टाइम के बाद appu हॉस्पिटल में पहुँचता है, पहुँचती है। वो बहुत ज़्यादा परेशान है अनिरुद्ध की कंडीशन को देखकर क्योंकि किसी ने उसको पहले इन्फॉर्म नहीं किया। appu और ज़्यादा परेशान है। वो कहती है मुझे अनी को एक बार देखना है। सब कहते हैं ये पॉसिबल नहीं है। appu रोती है फूट फूट कर कि आखिर हुआ क्या है, ऑपरेशन में क्या होगा। तभी यहाँ पर जो बिपाशा है, शुभा है, वो इरिटेट होते हैं। लालन रिक्वेस्ट करता है कि प्लीज़ appu तुम परेशान मत हो और उसे वहाँ से ले जाता है। वो कहता है चलो हम कहीं और चलते हैं। लालन भी यहाँ पे ये सब कुछ इंसल्टिंग वर्ड्स को बर्दाश्त करना पड़ता है शुभा और तनुजा के। वो कंपेयर करता है उन्हें आउटसाइडर से। वो सब कहते हैं कि appu आ गई है अपने पति को लेकर, लेकिन ये लोग तो बाहर वाले हैं। लेकिन फिर भी वो लोग चुप रहते हैं जब तक अनिरुद्ध का ऑपरेशन नहीं हो जाता। वो भी appu भी यहाँ पर अपने भाई के लिए बैठ कर के कॉर्नर में प्रार्थना करती है। विपाशा इंसिस्ट करती है नर्स को ये सब कुछ आप बंद कीजिए क्योंकि हमें सोलफुल प्लेयर्स चा, नहीं चाहिए अपू की। अपू कंसर्न है और वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है कि अनी का ऑपरेशन शुरू हो गया है। यही हो जाएगा आज रात के एपिसोड में। कल क्या होगा आपको बताएंगे नेक्स्ट रिपोर्ट में। फिलहाल तो चैनल सब्सक्राइब करें और फेसबुक पर फॉलो कीजिए।